हरिओम नमः शिवाय, जय गुरु जी सभी को स्वागत है आपका आपके अपने चैनल tarotbytj पर। I am back with another candle wax reading for you guys. आज के दिन का एनर्जी चेक हम करने जा रहे हैं। जनरल एनर्जी चेक ये होने वाला है। सामने वाले व्यक्ति की ऊर्जा आपके प्रति कैसी है, आपके टूवर्ड्स कैसी है, ये इस रीडिंग में हम देखेंगे आज के दिन में। और स्पेसिफिकली इस समय पर, जिस समय पर आपको ये रीडिंग मिली है, क्योंकि ये टाइमलेस रीडिंग है और साथ ही में ये जनरल रीडिंग भी है, यानी कि यहाँ पे हम हर किसी की सिचुएशन देखने वाले हैं। ये रीडिंग किसी भी एक व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है, ये सभी के लिए एक जनरल इंटरप्रिटेशन है। So please pick only what resonates with you, यानी कि सिर्फ उन्हीं मैसेजेस पे आपको ध्यान देना है जो आपको लगता है कि ईश्वर ने आपके लिए भेजे हैं इस रीडिंग के माध्यम से, ठीक है। सो ऑल्सो ये सिर्फ love रीडिंग नहीं है, आप किसी भी पर्सन की एनर्जी चेक कर सकते हो, आपके टुवर्ड्स कैसी है, और आपको मैसेजेस यहाँ पे ज़रूर मिलेंगे, आप जान पाओगे कि उनकी एनर्जी कैसी है आपके टुवर्ड्स। मैं आप लोगों के लिए जब तक एनर्जी क्लेंस कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप अपने पर्सन के चेहरे के ऊपर फोकस कीजिए, तीन बार उनका पूरा नाम अपने मन में रिपीट कीजिए, और रीडिंग के दौरान आप इस व्यक्ति का जो चेहरा है आप डिविनेशन बाउल के अंदर भी विजुअलाइज कर सकते हैं। It is very important to remove the energy of previous readings. Okay, and intuitively आज मैंने आप लोगों के लिए ऑरेंज कैंडल पिक किया है, which is such a happy happy colour, lovely colour, creativity का रंग, जॉयफुल एनर्जी का रंग, बहुत ही पवित्र सी एक एनर्जी इस कलर के साथ में जुड़ी रहती है, ठीक है। May Lord Shiva and Maa Bhagavati guide and protect us throughout this session. Mahadev को समर्पित होके आज की ये रीडिंग हम शुरू करते हैं। Let's see, जिस व्यक्ति के बारे में आप सोच रहे हो उनकी एनर्जी, थॉट्स, फीलिंग्स और इमोशंस आज के दिन में आपके प्रति कैसे हैं। और मैं पहले ही आप लोगों से बोल रही हूँ, I am very sorry about my throat, pollution की वजह से मेरा बहुत गला खराब हो रहा है। ओके, <clears throat> चलिए let's see, let's focus on your person. I feel यहाँ पे रिसेंटली सेपरेशन हुआ है, अचानक से सेपरेशन हुआ है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं शायद जिनको कि कोई क्लोजर नहीं मिला है, किसी तीसरे इंसान के इन्वॉल्वमेंट की वजह से सेपरेशन हो गया है, या शुरू से ही चीज़ें आप लोगों के बीच में क्लियर नहीं चल रही थी, लैक ऑफ क्लैरिटी था, उसकी वजह से प्रॉब्लम बढ़ गई है कुछ। यहाँ पे स्मूथ एनर्जी तो मुझे नहीं दिखाई दे रही है। ज़्यादातर लोगों के लिए कुछ ना कुछ इश्यूज चल रहे हैं और ये ऐसे इश्यूज हैं जो पुराने समय से या काफ़ी लंबे समय से रिपीट होते चले जा रहे हैं, जो ख़त्म नहीं हो रहे हैं। हो सकता है कि ये इश्यूज आपने अपने ही कनेक्शन में फेस किए हो इस व्यक्ति के साथ में, या ये पर्सन और भी रिलेशनशिप्स में, या आप और भी रिलेशनशिप्स में इसी तरीके के इश्यूज फेस कर चुके हो। ओके, तो यहाँ पे एक्चुअल में होता क्या है, रिलेशनशिप्स में या लाइफ में मनी को लेकर के, हेल्थ को लेकर के, किसी भी चीज़ को लेकर के ना हमारी कई बार साइकिल्स बंद जाती हैं, एक ही चीज़ बार बार रिपीट होती रहती है और हमारे दिमाग में भी यही बात जो होती है वो कई बार बैठ जाती है कि अरे भाई हमारे साथ तो हमेशा ऐसा ही होता है। ऐसी साइकिल को ब्रेक करने के लिए आपका जो रिएक्शन है उस पर्टिकुलर सिचुएशन में उसका बदलना ज़रूरी है, वो साइकिल वहीं ब्रेक हो जाएगी। ओके, मुझे यहाँ पे र से किसी का नाम दिखाई दे रहा है, अ से दिखाई दे रहा है, लेटर ए है, लेटर आर है, लेटर यू है, वी है। ओके, र से शायद बहुत सारे लोगों के नाम हैं। लेटर डी भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, पी है, वाई है, किसी के नाम में वाई आता है। इवन ये जो सरनेम है उसका भी पहला लेटर हो सकता है। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है जैसे कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका ये जो भी रिश्ता है इसको नज़र लगी है और किसी बड़े क्लोज इंसान की नज़र लगी है, किसी बहुत अपने की नज़र लगी है जिनसे आप उम्मीद भी नहीं कर सकते, क्योंकि ज़्यादातर जो ईविल आई होती है वो ऐसे लोगों से आती है जो आपके बहुत क्लोज होते हैं, बहुत क्लोज। ओके, उनकी नज़र जो होती है वो सबसे पहले लगती है। तो ये कोई दोस्त हो सकते हैं, कोई फैमिली मेम्बर हो सकते हैं जिनकी नज़र लग गई है अचानक से और एक एक क्लैश सा आ गया है दोनों के बीच में। मुझे बहुत सारे लोग यहाँ ऐसे दिखाई दे रहे हैं जिनका सडनली सेपरेशन हुआ है या कुछ बहुत ही लाइक ऐसी चीज़ हुई है जो कि अनएक्सपेक्टेड थी, जो ना आपने एक्सपेक्ट करी थी ना सामने वाले पर्सन ने एक्सपेक्ट करी थी, और ऐसा कुछ आप लोगों के बीच में हो गया है। अनदर थिंग जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लियर दिखाई दे रही है इज़ द इमोशनल एनर्जी. आप दोनों की तरफ से इमोशनल एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई है। आज के दिन भर में ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा लेज़ी, लेथार्जिक महसूस करने वाले हैं। ये बहुत सारे टास्क अपने आप को देंगे, आज ये करना है वो करना है, लेकिन इनकी आधे से ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे अधूरी रहने वाली हैं, या इन जनरल भी डिवाइन की तरफ से ये एक मैसेज हो सकता है कि इनके जो प्लान्स हैं इनकी लाइफ को लेकर के वो शायद थोड़ी देरी से पूरे होने वाले हैं। यहाँ पे कई लोग ऐसे भी होंगे जिनके मैरिज प्लान्स डिले हो रहे हैं, जिनकी शादी जो है वो जल्दी नहीं हो पा रही है। ओके, तो अभी आजकल में ही मैंने एक रेमेडी आप लोगों के लिए अपने WhatsApp CHANNEL पर शेयर करी है। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या कमेंट्स में भी मैं डाल दूंगी। आप प्लीज़ WhatsApp CHANNEL ज़रूर से ज्वाइन कीजिए। आपको रोज़ाना कुछ ना कुछ रेमेडी मिलेगी ऐसी जो आप कर सकते हो, और अफर्मेशंस मिलेंगे, ऐसे अफर्मेशंस, ऐसी चीज़ें जो आपकी लाइफ में चेंज लेकर के आएंगे, right. And the best part is that आपको कुछ पे नहीं करना उसके लिए, सिर्फ आप फॉलो कीजिए और जुड़ जाइए हमारी फैमिली में। सो, यहाँ पर ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है कि ये जो पर्सन है, ये व्यक्ति जिनके बारे में आप सोच रहे हो, ये अपने किसी बीते हुए कल से पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं या पुरानी बातों से, किसी पुराने इंसान से लड़ रहे हैं, बैक ऑफ कर रहे हैं, किसी को पुश अवे कर रहे हैं, लेकिन बार बार या तो ये पुरानी यादें हैं या कि ये कोई पुराना व्यक्ति है जो बार बार लौट करके इनकी लाइफ में आ जाता है और इनको ये एनर्जी पसंद नहीं आ रही है बिल्कुल भी। ये कहीं से रन अवे करना चाहते हैं, भाग भाग जाना चाहते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि इनके माइंड में ये थॉट बहुत बार आता है कि इनको सब कुछ छोड़ छाड़ के बस गिव अप करके कहीं भाग जाना है, कहीं दूर जा कर के you know Himalaya में कहीं सेटल हो जाना है। इस तरीके की बातें इनके मन में आती हैं, ये संन्यास ले लेना है, ऐसी चीज़ें इनके माइंड में आती हैं। बट then ये अपनी मटीरियलिस्टिक लाइफ से भी बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं और ये अपनी जिम्मेदारियों को समझते हैं, उनको छोड़ करके ये कहीं नहीं जा सकते। ये बात इनके लिए बहुत ज़्यादा क्लियर है। ये काफ़ी एम्बिशियस पर्सन है और इनकी लाइफ में एक फ्रस्ट्रेशन की एनर्जी मुझे बिल्डअप होती हुई दिखाई दे रही है, जो कि पिछले कुछ समय से अभी चल रही है कि इनके काम को लेकर के कुछ ऐसी चीज़ है जो पोस्टपोन हो रही है, वर्क रिलेटेड कुछ ऐसा मैटर है जो पोस्टपोन हो रहा है। ये शायद आपके रिश्ते से जुड़ा हुआ है या इनडायरेक्टली जुड़ा हुआ है, क्योंकि इनका मूड ख़राब होगा तो ऑब्वियसली उसका असर आपके रिश्ते के ऊपर तो पड़ेगा ही, राइट। आपकी बात हो रही है अगर इस पर्सन के साथ में एक नॉर्मल कनेक्शन में आप हो और आपके पार्टनर का मूड अगर ठीक नहीं है, अगर आपका साथी खुश नहीं है तो आप भी खुश नहीं रह सकते हो, राइट। आपका फिर फोकस वही रहता है कि अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है तो उसको फटाफट से उसको सुलझाया कैसे जाए, कैसे उसको सॉल्यूशन निकाला जाए। और अगर जो आप लोगों की बातचीत भी नहीं हो रही है और ऊपर से ये व्यक्ति इस तरीके की सिचुएशन से गुजर रहे हैं तो इनके ऊपर फिर डबल टेंशन है, ठीक है। I can see this person is sitting, जैसे ये बैठे हुए हैं, ध्यान लगा रहे हैं, मेडिटेट कर रहे हैं, या इनके लिए सजेशन आ रहा है कि इस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए इनको अपने दिमाग को स्ट्रेस फ्री रखना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे भी हम लोगों की लाइफ में जाने अनजाने में इतना स्ट्रेस इन्वॉल्व है कि हम शरीर को तो खाना खिला देते हैं, बट हमारा जो माइंड है, मेंटल हेल्थ है, स्पिरिचुअल हेल्थ है, उसको हम लोग पूरी तरीके से नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो शायद ये मैसेज आ रहा है आपके लिए भी हो सकता है। अगर स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो रहा है तो थोड़ा सा समय अपने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स से दूर, अपने फ़ोन से दूर, हर चीज़ हर व्यक्ति से दूर खुद के साथ में बिताइए रोज़, राइट, डेली मे बी पाँच मिनट तो आप अपने आप को दे ही सकते हो। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है। इस इंसान को भी इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। स्कॉर्पियो राशि वाला कोई व्यक्ति है, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो, लीब्रा, ये राशियाँ मुझे दिखाई दे रही हैं। जेमिनाई, इम्पल्सिव एनर्जी भी है बहुत ज़्यादा, मतलब जैसे छटपटाहट है, हाथ पैर मार रहे हैं लेकिन कुछ हो नहीं पा रहा है, ऐसी ऐसी ऊर्जा आज के दिन भर में इनकी दिखाई दे रही है। और गिव अप करने वाले तो नहीं हैं, गिव अप तो नहीं कर रहे हैं, कोई भी सिचुएशन है उसमें गिव अप करने वाले पर्सन नहीं हैं, फाइट करना चाह रहे हैं। जैसे कहते हैं ना फाइटिंग द ऑड्स, अगर कुछ भी अगेंस्ट जा रहा है किसी भी लाइफ एस्पेक्ट में तो उससे ये लड़ना चाहते हैं और उससे बाहर निकलना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी यहाँ पर है, which is a good sign. मुझे ऐसा लग रहा है जैसे ये पर्सन थोड़े से स्टबर्न भी हैं, या आज के दिन में इनकी एनर्जी आपको ऐसे लग सकता है कि ये इंसान बहुत ज़्यादा स्टबर्न हो गए हैं, बहुत ढीठ हो गए हैं और अपने ही बारे में सोच रहे हैं और कुछ किसी चीज़ के ऊपर इनका ध्यान नहीं है, या आप कुछ कह रहे हो आपकी बात को पूरी तरीके से ये अनदेखा कर रहे हैं, अनसुना कर रहे हैं, ऐसी फीलिंग आपको आ सकती है। बट ये टेम्परेरी रहेगा। थोड़े से इनके मूड स्विंग्स हैं आजकल में, इस समय में मूड स्विंग्स इनके होंगे, आपको भी महसूस हो रहा होगा शायद कुछ मूड स्विंग्स जो हैं वो अभी इस समय पर चल रहे हैं, बट ये सेटल डाउन हो जाएंगे जल्दी से। आपको अपना पेशेंस नहीं खोना है और आपको जल्दबाजी में किसी भी चीज़ के ऊपर रिएक्ट नहीं करना है, ठीक है। सो, आज की रीडिंग को यहीं हम कंक्लूड कर रहे हैं, यहीं फिनिश कर रहे हैं। जाते जाते आपको सिर्फ वीडियो को एक लाइक देना है एंड वही मेरा एनर्जी एक्सचेंज होता है, ओके। और अगर आप नए हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो और बन सकते हो हमारे tarotbytj फैमिली का हिस्सा। WhatsApp channel को सब्सक्राइब करने के लिए मैं फिर से आप लोगों से कहूँगी और आ, हम लोगों के साथ में कनेक्ट हो जाइए। व्हाट्सएप पर भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। लिंक मैं आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल करवा दूंगी और कमेंट्स में भी। रेस्ट आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट प्रेडिक्शन में। टिल then नमस्ते, टेक केयर, जय गुरुजी, हरि ओम नमः शिवाय।